हेलो फ्रेंट्स, डबलो एस क्यूटेक के चनल पर मैं है सुरेंद्र आपका एक बाइ फिर से वेलकम करता हूं फ्रेंट्स, आज 11th क्लास के पाइफन की बुक में हम लोग डिसकस कर रहे हैं अपने चाप्टर नमबर 15 यानि की साइबर सेफटी को ले करके फ्रेंट्स, इस चाप्टर से रिलेटेट बहुत अरे टापिक्स हम लोग अभी तक जो है वो डिसकस कर चुके जिसे फ्रेंट्स, लाश्ट टापिक जो अपना था वो ता आपने पास साइबर क्राइम इंटरेंट के थूँ या कंपियूटर के थूँ कोई भी हमलोग किसी टाप का क्राइम करते तो वह सारा सारा अगर हम लोग यहां पर फ्रेंड बात करें तो next अपने पास Fiber Law and IT Act को लेकर के आपको क्या-क्या यहां पर जहां रखना होता है अगर in case friends आपने यहां पर कोई crime किया है तो आपको अच्छे से पता होगा के वहां पर जो है वो जेल तक हो सकती है और उसके अलावा कुछ और दूसरी ताइप के punishment भी वहां पर किये जा सकते है फाइन हो सकता है और भी कुछ चीजे हो सकती है तो friends यहां हम लोग discuss करने वाले वो है अपने पास Cyber Law Cyber Law is any law that applies to the internet and internet related technologies ठीके Cyber Law provides legal protection to people using the internet this includes both business and everyday citizens understanding Cyber Law is of the यहां पर जो है most important to anyone who uses the internet ठीके तो basically जो कोई भी internet को use कर रहा है उनके लिए यहां पर जो है अपने पास में Cyber Law है और basically आपको इन सभी चीज़ों को इनकी basically Crime को याद रखना है अगर किसी ने कहीं कोई Crime किया है तो उसकी लिए Friends यहां पर अपने पास law भी है आदा कि Friends इंडिया के अंदर भी तक जो law है Cyber Law जो है वो इतने जादा इस फ्रेक नहीं है कुछ fine पे ही यहां पर कई बार कुछ चीज़ें खतम हो जाती है ठीके बट फिर भी आपको अच्छे से पता होगा हम लोग जो है पिछले वीडियो में भी discuss कर चुके थे कि कई पार फ्रेंड्स हम लोग ऐसा करते हैं कि online अपने फ्रेंड्स के साथ किसी भी टाइप से आपने जो है कुछ abusing word use कर लिए आप जो है ऐसे कुछ वाड़ हम लोग discuss कर दें जिसमें cyberbullying था हमारे पास में तो फ्रेंड्स ऐसा हम लोग generally कर लेते लेकिन फ्रेंड्स यह illegal है अगर किसी को कोई issue नहीं है तो ठीक है चल रहा है अगर by the way किसी को को issue है तो फ्रेंड्स वहाँ पर जो है problem create हो जाती है तो हम को जो है यहाँ पर cyber law के बारे में जाना था तो फ्रेंड्स यहाँ आपको एक तो इंची जो के बारे में अच्छे से observe करना था इसी तरीके से अपने पास जो next topic है ठीक है वह अभी ही जो आने वाला है वह अपने पास है इंट्रेस्टिंग topic होता है कि आपके पास वैसे है तो theoretically लेकिन फिर भी आप जो है इन चीजों को बहुत यूज करते हैं तो हम लोग कह सकते हैं common social networking sites है common social networking sites के बारे में हम लोग बात करें तो आप लोग जानते हैं बहुत सारी है इसके अलावा भी friends बहुत सारी आपके पास हो सकती है कुछ है के examples आप यहां देख सकते हैं जैसे ट्वीटर डाल रखा है मैंने यहां पर इंट्रेस्ट डाल रखा है लिंक डिन डाल रखा है गूगल प्लस है हमारे पास यहां और भी ऐसे बहुत सारे examples आप साइड में दे हम लोग कुछ views उनके साथ share कर सकते हैं वो अपने view share करते हैं हम लोग कुछ post डालते हैं images डालते हैं videos डालते हैं कुछ links शेयर करते हैं तो इस टाइप से हम लोग क्या सकते है के social networking sites क्या हो चुकी है social networking site is a web application or online platform where people can set up their public profile and make connections with other online people called online friends तो आप अपने online friends के साथ में relation maintain करते हैं तो इसी ताप से friends हम लोग देख सकते हैं कुछ examples हैं जिसमें हम लोग देख रहते हैं Facebook है Twitter है LinkedIn है Instagram है और भी कुछ नाम जो भी आपके mind में आ रहे हैं जो भी आप लोग use करते हैं तो Facebook के हम लोग ब पहले website बना रखिए देन अभी उसका app भी अपने पास अवेलेबल है जहां पर हम लोग आपने friends बनाते हैं online friends और उनके साथ हम लोग अपने चैट कर सकते हैं इसी टाइप से आपके पास Twitter है तो Twitter हम लोग कह सकते हैं आपके पास हम लोग कह सकते हैं तो friends इसमें क्या होता है हमारे पास जो है एक limit मिलती है like 280 character maximum उतना ही character आप टाइप करके send कर सकते हैं LinkedIn हम लोग जानते हैं कि यह जो है आपके पास वो professional आपके पास आपका एक account बनाती है basically professionals के लिए आंके सकते हैं उसके बाद आपके पास एक और Instagram है जहां पर हम लोग अपने basically images और अपने वीडियो जो है किसी के साथ share कर सकते हैं तो फ्रेंड्स यह ऐसी कुछ चीजे हैं जो बिल्कुल common है आप लोग जानते हैं बहुत अच्छे से आप इनको यूज करते हैं practically आपकी life में जो है इनको यूज में ले रहे होते हैं इसी ताप से next अगर हम लोग बात करें कि जब आप लोग आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि आपने डिलीट कर दिया पर आपका डेटा कहां पड़ाया सेर्वर पे और एक बार अगर आपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आने के बाद किसी कोई message कर दिया कोई आपने image send गर दी तो फ्रेंड्स वहां lifetime तक के लिए पर्मानें को चेक करती जिसको हम लोग यहां पर बोल सकते हैं अपर के digital footprint मतलब उसने अपनी profile पर क्या क्या काम किया बहले ही आपने डिलीट कर दिया बट वहां पर डेटा जो है आपका पर्मानेंट इस्टोर रहता और उस डेटा को कभी भी कहीं से भी access किया जा सकता है अगर जिसको परबिशन है तो फ्रेंट हम लोग कुछ भी काम करें हो सकता है आपने आज से 5 साल पहले किसी को कोई पोस्ट किया है लेकिन फ्रेंट वो पोस्ट आज भी कहीं न कहीं जो है वो रजिस्टर होगा भले आपने आपने आईडी से उसको डिलीट कर दिया इमेजेस को आपने तो इजिटल पूट प्रिंट आपके पास आर पर्मानेटल इस्टोट वें यू स्टार उजिग उजिए अपने प्राइवेसी सेटिंग यर्सेल्फ बाइजिग अगाउंट सेटिंग तो फ्रेंट सम लोग कई बार कुछ जब इंटरनेट को यूज करते था मैं बहुत सार अगर मैं बात करता हूं फेस्बूक को लेते होगे तो फेस्बूक पर आप कोई डालना चाहिए अप लोड़ करना चाहिए तो उसमें आपने देखा हो कई बार होता है कि आप इसको पॉब्लिक करना चाहिए प्राइविट रखना चाहिए अपने फ्रेंट के साथ शेर करन चाहिए तो वह सारी चीज़ें आपको अच्छे से यहां पर अब्सर्व करनी चाहिए इसी तरीके से अगर हम बात करें तो कुछ अपने पास में जो है वह वह एक्षानी प्रोफाइल पर आप काम करें बिल्कुल रियल प्रोफाइल आप क्यों नीची जो आपका नाम है वही जो करें ऐसा नियूद किसी और की फोटो किसी और का नाम किसी और की चलते हैं और आप उसको यूज करें ठीक हाला कि आप जान चुके होंगे कि यह एक टाइप का साइबर क्राइम भी होता है किसी ताप से फेंस बी सिक्योर चूजिंग स्ट्रॉंग पास वर्ट तो भी सि आपको बोला भी जाता है कि जो है पास्वर्ट का मतलब क्या हूंक है जिसमें आपके पास कुछ कारेक्टर होंगे लोर केस हो सकता है और यह ऐसे नहीं होने चाहिए कि आपकी सपोस्कोई डेट आप बढ़ते आपकी बाइक का कोई नंबर है या आपके मोबाइल नंबर ऐ ऐसे नहीं हो तो यह ऐसे होने चीज़ जो कोई भी इजी ली उसको ट्रेस्ट नहीं कर सके इसटाइब से फिरेंट्स हम लोग कह सकते हैं फ्रिकुंटली चेंजिंगा पासवर्ड तो आज आपने जो पासवर्ड यूज किया हो सकता है कुछ टाम बाद आप उसको चेंज करना है तो आपको आपके पास्षाड ज मत्राइब जग है तो आपको आपको आपके पास हैं ओंक किसी के साथ किसी बी तरीके से कुई कमेंट होगेरा करके किसी बी तरीके से लड़ाई जो और छी चीज года Mexican नहीं करने तो आपने पशिछ यहां पर आपने पास किक Scripture और आपने जो इसको जो है वो प्रोटेक्ट करना होगगा उसी टाप से आपके आपके पोश्ट करें वो किसी के लिए मजाक बन सके कोई information आप डाल रहे हैं वो जो है वो आपके पास fake news वगरा something ऐसा कुछ हो इसी आप से फिंस respect your audience तो आपकी जो audience है आपके group है उन सभी का respect करें ऐसा नहीं कि ऐसा आप कुछ लिखे दें जिससे के आपकी जो friends हैं आपकी जो online friends है ओ लोग जो है आपके बारे में कुछ गलत सोचना शुरू कर दे या कुछ गलत कहना शुरू कर दे इसी राइब से respect other sentiments तो आपके जितने भी लोग हैं आपकी group में उन सभी के sentiments का भी आपको यहां पर ध्यान रखना है इसी राइब से monitor करके friends यहां पर social networking को use करने तो इस ताप से friends हम लोग जो है आज discuss करते बहुत सारे topics थे इस chapter से related theoretical topics था ठीक है तो इसमें हम लोगों ने बहुत सारे topics डिसकुस किया तो इसमें हम लोग इतना ही cover करने हैं वाले इस chapter से related almost सारे topics हम ने discuss कर लिए मिलते हैं अगले chapter में कुछ कर दो आप दो इस पर दो इस शौने तो इस पर दो इस यूद कर दो में लोगज पर दो इस वाले को पर दो इस अलवफ बहुत से थारे करे बहुत से नेवादी कर दो इस आप